दोस्तों, थोड़ी देर पहले मैंने मेरे मोबाइल से कुछ इंपॉर्टेंट फोटोग्राफ डेस्कटॉप पे मूव करने के लिए रखे थे, इंपॉर्टेंट फैमिली फोटोग्राफ्स थे और पता नहीं कुछ एरर आ गया और मैंने देखा कि वो फोटोग्राफ डेस्कटॉप पे मूव नहीं हुए थे और मैंने मोबाइल में जाकर देखा तो मोबाइल में भी वो फोटोग्राफ्स अवेलेबल नहीं थे, मतलब वो एक्सीडेंटली डिलीट हो गए होते। तो दोस्तों, आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा, आपके मोबाइल के मेमोरी कार्ड से या पेन ड्राइव से या हार्ड डिस्क से कुछ इंपॉर्टेंट फोटोग्राफ्स या इंपॉर्टेंट फाइल्स, ऑफिस की फाइल्स हो सकती है, Videos हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, वो इंपॉर्टेंट डिलीट हो गया, परमानेंट डिलीट हो गया, तो उसे आप रिकवर कैसे करेंगे ये अगर आप सोच रहे हो तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिसका नाम है 4DDiG, जो कि है टेनोरशेयर की तरफ से। जी हाँ, टेनोरशेयर का 4DDiG जो सॉफ्टवेयर है उसकी मदद से आप यहाँ पे data recovery आसानी से कर सकते हैं। कैसे, प्रैक्टिकली मैं दिखाऊंगा ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड इंस्टॉल कैसे होता है और रिकवर कैसे होता है। इंटरेस्टेड हो वीडियो एंड तक देखिए, क्या पता आपको कभी भी जरूरत पड़ सकती है इसकी कि भाई आपका इंपॉर्टेंट जो फाइल है उसे आप रिकवर कैसे करेंगे अगर वो परमानेंटली डिलीट हो गया तो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, लेट्स बिगिन। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि आप परमानेंटली डिलीटेड डेटा को आसानी से रिकवर कर सकती है। आपकी इंपॉर्टेंट फाइल, फोटोग्राफ कुछ भी मेमोरी कार्ड में से, हार्ड ड्राइव या फिर पेन ड्राइव में से डिलीट हो गई है तो आप उसे आसानी से रिकवर कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दी है जिसके ऊपर आप क्लिक करके आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जो है 4DDiG data recovery software. अब यहाँ पे आने के बाद नीचे स्क्रॉल कीजिए और ट्राई इट फॉर फ्री पे आप क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब सबसे पहले इसे डाउनलोड इंस्टॉल करने के स्टेप्स देखिए। यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। अब डाउनलोड होने के बाद मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। डाउनलोड फाइल पे क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह का इंस्टॉलेशन का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इस पर क्लिक कीजिए। इंस्टॉल बटन पे क्लिक करते ही ये कुछ ही सेकंड्स में इंस्टॉल हो जाता है। तो जी हाँ दोस्तों, ये सॉफ्टवेयर को डाउनलोड इंस्टॉल करना बहुत ही सिंपल है। बस डाउनलोड कीजिए, डबल क्लिक कीजिए, उसके बाद इंस्टॉल बटन पे क्लिक कीजिए। जैसे आप इंस्टॉल बटन पे क्लिक करोगे कुछ ही सेकंड्स के अंदर ये यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होते ही आपके सामने स्टार्ट बटन दिखाई दे रहा है। स्टार्ट बटन पे आप क्लिक कीजिए, उसके बाद ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे कुछ गाइड भी आ जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट बटन पे आप क्लिक करके यहाँ पे अंडरस्टूड करके क्लिक कर सकते हैं। और ये आपके सामने है टेनोरशेयर 4DDiG का इंटरफेस। अब ये काम कैसे करता है मैं स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ। तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर का आप इंटरफेस पहले समझ लीजिए। यहाँ पे data recovery का टैब आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें आपको पूछ रहा है कि भाई लोकल ड्राइव से डेटा रिकवर करना है, एक्सटर्नल ड्राइव से करना है, या common location like desktop, recycle bin या कोई पर्टिकुलर फोल्डर से आप डेटा रिकवर करना चाहते हैं, या नेटवर्क अटैच स्टोरेज से आप डेटा रिकवर करना चाहते हैं, राइट। NAS अगर आपके ऑफिस में इंस्टॉल है तो, राइट, वो तो अलग बात है। लेकिन यहाँ पे मल्टीपल सोर्सेज दिए, मतलब आप मेमोरी कार्ड में से रिट्राइव करना चाहते हैं या पेन ड्राइव से रिट्राइव करना चाहते हैं तो एक्सटर्नल सोर्सेज आएंगे। कॉमन लोकेशन लाइक डेस्कटॉप से डिलीट हो गई, रिसाइकल बिन या सेलेक्ट फोल्डर, ये कोई पर्टिकुलर फोल्डर है वहाँ से रिकवर करना चाहते हैं। जनरली ये सारे ऑप्शंस उन्होंने यहाँ पे दिए हैं, यहाँ से आप डेटा रिकवर कर सकते हैं। उसके अलावा एक्यूरेटली फाइंड फाइल्स ऑप्शन उन्होंने दिया है, एडवांस रिकवरी अवेलेबल है। रिकवर फ्रॉम क्रैश कंप्यूटर, यहाँ से क्रैश कंप्यूटर से भी डेटा रिकवर किया जा सकता है।
रिपेयर अनओपनेबल फोटोज, अगर आपके कोई फोटोज ऐसे हैं जो दिखाई तो दे रहे हैं लेकिन ओपन नहीं हो रहे, तो वो भी यहाँ पे बेसिकली रिपेयर कर सकते हैं फाइल को आप। और रिपेयर अनप्लेएबल Videos आल्सो, तो अगर आपके पास कोई ऐसे Videos है जो प्ले नहीं हो रहे उन्हें भी आप यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं। तो रिकवर तो होता ही होता है, रिपेयर भी हो जाता है। लेकिन अभी फिलहाल हम रिकवर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि भाई मेरे पेन ड्राइव के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट फाइल है सपोज, वो मैं यहाँ पे आपके सामने डिलीट करूंगा, आपको दिखाऊंगा, डिलीट करूंगा और फिर उसे रिकवर करूंगा। तो मैं आपको इसे स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ। तो अब एग्जाम्पल दिखाने के लिए मैंने मेरा फाइल एक्सप्लोरर ओपन किया है, जहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे अलग अलग ड्राइव है, जिसमें यहाँ पे यूएसबी ड्राइव भी अटैच है। इसे हम ओपन करते हैं, इसमें कुछ थोड़ी सी फाइल रखी मैंने, एक चार फोटोज़ ही आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं चार फोटोज़ ही मैंने रखे एग्जांपल के लिए। अब ये चारों फोटोज़ मैं यहाँ पे डिलीट कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको ये फोटोज़ दिखाई दे रहे हैं, इनको मैं शिफ्ट डिलीट कर रहा हूँ, राइट। शिफ्ट डिलीट डायरेक्टली मैं परमानेंट डिलीट करूँगा। शिफ्ट डिलीट, अगर इन फोटोज़ को मैं सिलेक्ट करके ऐसे कीबोर्ड पे शिफ्ट डिलीट दबाता हूँ, आपको पता ही होगा शिफ्ट डिलीट दबाने से क्या होता है। Are you sure you want to permanently delete these file? ये फाइल्स को आप रिसाइकल बिन से वापस नहीं ले सकते क्योंकि ये परमानेंटली डिलीट हो रही है, येस कर रहा हूँ मैं। अब ये यहाँ पे नहीं है, देखिए पेन ड्राइव में ये फाइल अवेलेबल नहीं है, यूएसबी ड्राइव जी में। तो अब इसे रिकवर कैसे करेंगे? तो यहाँ पे टेनरश्योर 4DDiG का इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा है, जहाँ पे एक्सटर्नल ड्राइव्स में आपको एक पेन ड्राइव ऑलरेडी डिटेक्टेड दिखाई दे रहा है। अगर वो डिटेक्ट नहीं है तो यहाँ पे रिफ्रेश बटन पे क्लिक कीजिए, ये छोटा सा रिफ्रेश बटन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके आप उसे फिर से देख सकते हैं, मतलब पेन ड्राइव आपने अभी अटैच किया है तो राइट। उसके बाद यहाँ पे स्कैन बटन दिखाई दे रहा है, मतलब इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, जैसे आप क्लिक करोगे तो वो पहले पूछेगा कि what type of files do you want to recover, कि भाई आपको फोटोज करने, Videos करने, डॉक्यूमेंट करने, ऑडियो करना है, अदर्स करना है, सिस्टम फाइल करनी है। सारे ऑप्शन यहाँ पे आप चेक रख सकते हैं अगर आपको लगता है कि उसमें बहुत सारी फाइल है। लेकिन आपको लगता है कि भाई उसमें खाली फोटोज ही है तो फोटोज करो, क्योंकि आपको जल्दी रिकवरी चाहिए तो आप पर्टिकुलर फाइल का टाइप सिलेक्ट कीजिए। फोटोज है तो फोटोज ही सिलेक्ट कीजिए, Videos है तो वीडियो सिलेक्ट कीजिए। और आपको आइडिया नहीं कि भाई किस प्रकार की फाइल है तो आप यहाँ पे अदर्स टाइप दिया तो अदर सिलेक्ट कर लीजिए, राइट। या सभी सिलेक्ट करके रखेंगे तो भी चलेगा। स्कैन ओनली फोटो करते हैं हम, क्योंकि हमारे फोटोज थे तो स्कैन ओनली फोटो, अभी खाली फोटो ही स्कैन होंगे, राइट। ओके, तो जैसे मैंने स्कैन ओनली फोटो किया, यहाँ पे स्कैनर चालू भी हो गया, नीचे आप देख सकते हैं टेन परसेंटेज डन भी हो गया। कुछ ही सेकंड्स के अंदर यहाँ पे ये फाइल्स फाइंड करेगा। तो फाइनली ये स्कैन कंप्लीट हो गया दोस्तों। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे बताना चाहूँगा, ये इंपॉर्टेंट बात ये है कि अगर आपकी फाइल अभी डिलीट हो गई तो तुरंत रिकवरी के लिए डाल दीजिए। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर memory card, pen drive या हार्ड डिस्क में से फाइल डिलीट हो गई और उस फाइल के ऊपर आपने कुछ और ओवरराइड कर दिया, मतलब एग्जाम्पल ले लो कि आपके पेन ड्राइव में से कुछ इंपॉर्टेंट दो जीबी का डेटा डिलीट हो गया और आपने कुछ नया डेटा वहाँ पे डाल दिया, तो वो जो ओल्ड लोकेशन है वो अगर वहाँ पे इरेज हो गया तो फाइल रिकवरी के लिए प्रॉब्लम होता है। ये सभी का बेसिकली यही फंडा है। तो अगर आपकी फाइल अभी अभी डिलीट हो गई है तो तुरंत रिकवरी के लिए डाल दो, कोई और फाइल उसमें ओवरराइड मत करो, नहीं तो वहाँ पे पाथ चेंज हो जाता है। तो ये डीप स्कैन करके आपको इस तरह से फाइल यहाँ पे स्कैन करके देता है। और करना क्या है, यहाँ पे फाइल नॉट फाउंड पे अगर आप यहाँ पे इस ड्रॉप डाउन में जाओगे तो यहाँ पे आपको जेपीजी करके एक ऑप्शन मिलेगा, जिसमें चेक कीजिए। जेपीजी जब आप चेक करोगे या ओपन करोगे बेसिकली तो उसके अंदर सारी इमेजेस आपको यहाँ पे दिखाई देगी, जितनी भी इमेजेस आपने डिलीट की। तो मैंने जो इमेजेस डिलीट की वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है और ये सक्सेसफुली यहाँ पे रिकवर हो चुकी है। यहाँ पे आप उसका प्रीव्यू भी देख सकते हैं और यहाँ पे प्रीव्यू देखने के बाद यहाँ पे रिकवर बटन पे क्लिक कर सकते हैं। बेसिकली अभी तक ये रिकवर नहीं हुआ है, बस मतलब यहाँ पे दिया है इसने कि ये फाइल रिकवर हो जाएगी। तो उसके बाद आप यहाँ पे रिकवर बटन जो लास्ट में दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक कीजिए, लेकिन उन्हीं फाइल्स को चेक कीजिए जिनको आप रिकवर करना चाहते हैं। तो मैं जिन फाइल्स को रिकवर करना चाहता हूँ वो ही चेक करूँगा। जैसे मैंने यहाँ पे जेपीजी फोल्डर चेक रखा है, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जितनी भी फाइल्स है मुझे मैंने चेक रखी है सारी की सारी जेपीजी के अंदर की जितनी फाइल मुझे रिकवर करनी है। यहाँ पे हो सकता है आपकी पुरानी, बहुत पुरानी फाइल भी आ सकती है। तो यहाँ पे रिकवर बटन पे जैसे आप क्लिक करोगे ये सारी की सारी फाइल रिकवर हो जाएगी और यहाँ पे रिकवर होने के बाद वो पर्टिकुलर फोल्डर में यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है रिकवर हो गई है। तो ये रिकवरी बहुत ही आसान है गाइज। तो दोस्तों देखा आपने कितना आसानी से इसने डेटा रिकवर किया। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो बेसिकली इस सॉफ्टवेयर को परचेस करने के लिए तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिए। और खास बात यह है कि अभी ब्लैक फ्राइडे का सेल चल रहा है। जी हाँ, अगर आप इनका बंडल प्रोडक्ट लेते हो तो 60% का ऑफर यहाँ पे आपको मिलता है और साथ ही में ये इंडिविजुअल प्रोडक्ट पे 30% ऑफ आपको मिल रहा है। उसी के साथ साथ यहाँ पे आपको अमेजॉन के शॉपिंग कार्ड भी मिल रहे हैं, जो कि डॉलर हंड्रेड इंडियन रुपीज में देखा जाए तो आठ हज़ार रुपये के आसपास के शॉपिंग कार्ड आपको यहाँ पे मिल रहे हैं और ये सॉफ्टवेयर बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा है। जी हाँ, बाकी सारे data recovery software अगर आप देखेंगे तो उनके कंपेयर में इनका रेट बहुत ही कम है। तो ये ऑफर का आप फायदा जरूर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ये वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.